वहां आवास स्थान पर पहुंचकर राजा दशरथ ने विधि पूर्वक नांदी मुख श्राद्ध संपन्न किया। उसके पश्चात रात हुई और प्रातःकाल में उठकर राजा ने गोदान कर्म किया। राजा दशरथ ने अपने एक एक पुत्र की मंगल कामना से धर्म के अनुसार एक एक लाख गौएं ब्राह्मणों को दान में दी। उन सभी गौओं के सींगों पर सोना जड़ा हुआ था और वह सब बछड़े और कांस के दुग्ध पात्र के साथ दिए गए थे। इस प्रकार से अपने पुत्रों की शुभ कामना के लिए रघुनंदन राजा दशरथ ने शिरोमणि राजा दशरथ ने चार लाख गौओं का दान किया। उसके पश्चात बहुत सा धन अपने पुत्रों के लिए गोदान के उद्देश्य से ब्राह्मणों को दिया। इस प्रकार से गोदान कर्म संपन्न हुआ और अपने पुत्रों के साथ राजा दशरथ उस समय लोकपालों से घिरे हुए शांत स्वभाव प्रजापति ब्रह्मा के समान शोभा पा रहे थे। हरिः ओम्। श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम्। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीये आदिकाव्ये balakanda 72 सर्गः सम्पूर्णम्।